हेलो नमस्कार मेरे साथियों, आप सभी का एक बार फिर से SAMTA EDUCATION TRUST पर मैं विकास शर्मा बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आप लोगों को पता है कि मैं प्रॉफिट लॉस यहाँ पर खत्म कर चुका हूँ और आज से हमारा स्टार्ट होने वाला है सिंपल इंटरेस्ट। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इंटरेस्ट होता क्या है, सबसे पहले हम इसके बारे में जानेंगे, उसके बाद हम सिंपल इंटरेस्ट की बात करते हैं। ठीक है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब जरूर करें और जिन्होंने लाइक नहीं किया है वो प्लीज लाइक जरूर कर दें वीडियो को। देखिए, सबसे पहले बात करेंगे कि इंटरेस्ट क्या होता है। आई से इसको डिनोट करते हैं सर। ये दो तरीके के होते हैं हमारे, एक होता है हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट जिसको सीआई बोलते हैं, एक होता है सिंपल इंटरेस्ट जिसको एसआई बोलते हैं। ठीक है सर, अब एसआई और सीआई में डिफरेंस क्या होता है, इसका मतलब अगर सिंपल सी भाषा में बोलें तो इसका मतलब होता है जिसके ऊपर इंटरेस्ट के ऊपर भी इंटरेस्ट काउंट किया जाता है, दैट्स कॉल्ड सीआई, यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट बोलते हैं। जिसके ऊपर ओनली प्रिंसिपल के ऊपर हमारा इंटरेस्ट काउंट किया जाता है उसे सीआई बोलते हैं, एसआई बोलते हैं, सिंपल इंटरेस्ट बोलते हैं। अगर हिंदी में बोलें तो इसको हम बोलते हैं चक्रवृद्धि ब्याज बोलते हैं, इसको चक्रवृद्धि ब्याज बोलते हैं। ठीक है, और इसको हिंदी में बात करें तो इसको साधारण ब्याज बोलते हैं, साधारण ब्याज बोलते हैं इसको। ठीक है, बात समझ में आ गई इतनी आपको। तो आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो सिंपल इंटरेस्ट यानी कि साधारण ब्याज के बारे में बात करने वाले हैं। सर इसका फॉर्मूला होता है सिंपल सा, S I equal to P into R into T upon hundred. P का मतलब होता है प्रिंसिपल, इसका मतलब होता है जो आपने किसी से लोन लिया है, आपने किसी से जो लोन लिया है यानी कि आपने जो किसी से उधार लिया है या आपने किसी को उधार दिया है या आपने किसी को उधार दिया है, उसे हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल बोलते हैं। बात समझ में आ गई, यानी कि जो आपने कहीं डिपॉजिट किया है या आपने कहीं से लोन उठाया है, इन दोनों ही चीजों को हम प्रिंसिपल बोलते हैं। सर रेट क्या होता है, रेट होता है rate of interest at which the loan is charge, यानी कि जिस रेट पर आपने लिया है, जैसे एट परसेंट पे लिया है आपने, टेन परसेंट पे लिया है आपने, ट्वेल्व परसेंट पे लिया है, दैट मीन्स आपको सौ रुपए पर आठ रुपए इंटरेस्ट देना पड़ेगा। इसका मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ सौ रुपए पर दस रुपए इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इसका मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ सौ रुपए पर ट्वेल्व रुपए का इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इसका मतलब हुआ। ठीक है, अब इनको डिटेल में समझेंगे। टी होता है time period, the duration of which money is borrow या डिपॉजिट, जितने समय के लिए आपने उधार लिया है या जितने समय के लिए आपने उधार दिया है, that is called time duration, यानी कि जिसको टी से डिनोट करते हैं सर। ओके, अब क्या होता है कि जैसे आपने कहीं से उधार लिया तो आप उसे वापस करोगे, this is called the amount, यानी कि जितना अमाउंट आप वापस करोगे, या कहीं से आप किसी को आपने उधार दिया है वो वापस आपको चार साल के बाद करेगा, दिस इज कॉल्ड अमाउंट, यानी कि उसे हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल प्लस एसआई का सम बोलते हैं। ठीक है, जैसे आपसे किसी ने सौ रुपए लिए।
आपसे किसी ने सौ रुपए लिए, this is called principal, और उसने रेट लगाई आपको टेन परसेंट के हिसाब से, this is called दर, यानी कि रेट, हिंदी में इसको दर बोलते हैं और इसको हम हिंदी में मूलधन बोलते हैं, मूलधन बोलते हैं। इसके बाद टाइम, टाइम ये हमारा हो गया टाइम ड्यूरेशन, इसको हम समय बोलते हैं। और मान लेते हैं कि उसने आपसे चार साल के लिए लिया है, तो चार साल के बाद वो एसआई कितना बनेगा आपका, तो आप कहोगे सौ रुपए पर दस परसेंट से एक साल में दस रुपए, चार साल में चालीस रुपए बनेगा। मैं बोलूंगा अमाउंट कितना बनेगा, तो आप कहोगे hundred plus forty, this is called the one forty. Now we can say कि वन फोर्टी रुपीज हमारा क्या बन जाएगा, अमाउंट बन जाएगा। तो आपने किसी को सौ रुपए दिए, वो वापस आपको कितने रुपए देगा, वो वापस आपको वन फोर्टी रुपीज देगा। This is called amount, यानी कि इसी को हम क्या बोलते हैं, मिश्र धन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मिश्र धन बोलते हैं। चीजें समझ में आ गई होंगी आपको, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट बात को आप समझ लीजिए, इतनी चीजें समझ में आ गई। अब एक इंपॉर्टेंट बात को आप बड़े ध्यान से समझ लीजिएगा कि P into R into T upon hundred, ये फॉर्मूला बनता तो बनता कैसे है, इसके बारे में हम यहां पर बात करते हैं। देखो सर, देखिए सर, इसको हटाते हैं और समझते हैं। जैसे आप एक बात बताओ, आप एक बात बताओ कि मैंने क्या बोला आपसे कि सौ रुपए आपने किसी को दिए, मैंने क्या बोला आपसे, मैंने ये बोला आपसे कि आपने किसी को सौ रुपए दिए हैं, तो वो अगर आप पे रेट दस परसेंट लग रही है, अगर आप पे रेट दस परसेंट लग रही है, इसका मतलब क्या होता है टेन अपॉन हंड्रेड, यानी कि दस परसेंट का मतलब सर ये हुआ कि आपने किसी को सौ रुपए अगर दिए हैं तो वो एक साल के बाद आपको रेट के रूप में दस रुपए, यानी कि रेट आपकी टेन परसेंट है, तो ऐसा ही वो आपको कितना रुपए दे देगा, दस रुपए दे देगा। This is called the rate percent, यानी कि दस परसेंट का मतलब ये हुआ कि सौ रुपए पर मिलने वाला ब्याज ही हमारा क्या होगा, रेट होगा। बात समझ में आ गई आपको, सिंपल सी बात समझ में आई। तो रेट का मतलब होता है सौ रुपए पर एक साल में मिलने वाला ब्याज ही रेट परसेंट होती है। तो सौ रुपए पर दस रुपए मिला तो इसका मतलब क्या हुआ, दस परसेंट रेट है। क्लियर हुई बात आपको। अब देखो सर, तो अब एक बात ध्यान से ध्यान से सुनिएगा। जैसे मैं यहां प्रिंसिपल लिखूं, मैं कहूं कि सौ रुपए है और मैं कहूं आपको एसआई यहां पर मिल रहा है दस, यानी कि एसआई आपको मिल रहा है आर परसेंट। जैसे आर परसेंट का मतलब भी तो यही होगा कि सौ रुपए पर मिलने वाला ब्याज आर होगा, दस परसेंट का मतलब सौ रुपए पर मिलने वाला इंटरेस्ट दस होगा, आर परसेंट का मतलब सौ रुपए पर मिलने वाला इंटरेस्ट are होगा। Got it? अब यहां से देखो सर, तो एक रुपए पर सर कितना इंटरेस्ट मिलेगा, आप कहोगे आर अपॉन हंड्रेड, कहोगे कि नहीं कहोगे? एक रुपए पर आर अपॉन हंड्रेड, ये कितने साल की बात हो रही है, मैं चिल्ला चिल्ला के आपसे बोल रहा हूं, ओनली वन ईयर। कितना? Only one year. Okay, got it. चलिए अब देखो एक रुपए पर आर अपॉन हंड्रेड एस आई मिलेगा, तो सर पी रुपए पर कितना मिलेगा? सर पी रुपए पर कितना मिलेगा? We can say, we can say P रुपए पर मिलेगा पी आर अपॉन हंड्रेड। कितना मिलेगा? पी आर अपॉन हंड्रेड, ठीक है, एक साल में। तो सर पी रुपए पर टी साल में कितना मिलेगा? पी रुपए पर टी साल में कितना मिलेगा? तो एक साल में इतना, तो टी साल में टी टाइम्स मिलेगा, तो P R T upon hundred. Sir यही तो हमारा एस आई का फॉर्मूला निकल के आया, यही तो हमने यहां आपको लिखवाया है कि S I equal to P into R into T upon hundred, this is called the formula of S I simple interest. बात समझ में आ गई, कैसे आया ये चीज समझ में आ गई। तो यहां से हमने ये समझा कि जब भी हमको रेट परसेंट पर एनम दी जाती है, that means हमको सौ रुपए पर मिलने वाला एक साल का इंटरेस्ट कहा जाता है हमसे, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस को समझने की कोशिश करते हैं हम लोग। देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, सर इसको करने की कोशिश करते हैं, बड़े ध्यान से सुनिएगा, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बड़े ध्यान से सुनिएगा और आप लोग वीडियो को पॉज करके इसको करने की कोशिश करेंगे तो सर अगर कमेंट में आंसर बताएंगे तो अच्छा लगेगा हमको भी। देखो ट्वेल्व परसेंट की बात हो रही है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि सौ रुपए पर एक साल के अंदर मिलने वाला एसआई ट्वेल्व हुआ, यही मतलब हुआ ना। तो पांच साल के अंदर कितना मिलेगा? तो सौ रुपए पर पांच साल के अंदर मिलने वाला एसआई कितना हो जाएगा? फाइव टाइम्स हो जाएगा, यानी कि सिक्सटी हो जाएगा। गॉट it? कोई समस्या नहीं आपको। लेकिन हमको तो नाइन थ्री फोर जीरो पर चाहिए ना, तो सर नाइन थ्री फोर जीरो पे चाहिए, तो इधर मल्टीप्लाई कितने का कर दें हम, इधर मुझे नाइन थ्री फोर जीरो बनाना है। तो सर एक बात बताओ, सौ पे एसआई साठ मिलेगा तो दस पे एसआई कितना मिलेगा पांच साल में? पांच साल में दस पे एसआई कितना मिलेगा? सिक्स रुपए मिलेगा। अब मैं यहां मल्टीप्लाई कर देता हूं नाइन थ्री फोर का, तो मैं कहूंगा कि नाइन थ्री फोर जीरो पर मिलने वाला पांच साल के अंदर जो एसआई होगा सर वो होगा six into nine three four. इसको मल्टीप्लाई कर दो सर, तो छह और चार चौबीस, चार बना दो कैरी, छह तीन अठारह, जीरो बना दो कैरी, छह और नौ चौवन और तो छप्पन बना, यानी कि five six zero four. That means A option एकदम करेक्ट हो गया हमारा। Five six zero four will be the correct answer of this question. मुझे कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ी। अगर आप फॉर्मूले से करना चाहते हो तो यही मेथड तो यहां लग जाएगा सर, फॉर्मूला में भी कुछ करना थोड़ी है, फॉर्मूले में भी तो कुछ नहीं करना, बस यही तो हमको यहां यूज कर देना है। देखिए सर बड़े ध्यान से सुनिएगा, फॉर्मूले से करने की कोशिश करते हैं इसको, बड़े ध्यान से सुनो। देखो यहां पर हमारा एसआई का जो फॉर्मूला होता है वो हमारा होता है P into R into T upon hundred. Okay, तो देखो S I is equal to P की जगह हम कितना रख देंगे यहां पर nine three four zero, R की जगह कितना ट्वेल्व, टी की जगह कितना फाइव, डिवाइडेड बाय हंड्रेड। फाइव से इसको किया ट्वेंटी, जीरो से ये जीरो, टू से ये six, now it becomes nine three four into six. Answer हमारा कितना बनेगा five six zero four. This is the correct answer of this question. Clear हुई होगी बात आपको। चलिए आगे बढ़ जाते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसको करने की कोशिश करिए आप, इसको करने की कोशिश करिए आप, जल्दी से जल्दी से करिए इसको। देखो क्वेश्चन लिखा हुआ है, a sum of money becomes 79 upon 16 times of itself in 35 year. यानी कि कोई मनी, कोई मनी है हमारे पास, मान लेते हैं कि प्रिंसिपल हमारे पास 16 यूनिट है, वो अमाउंट बन जाता है कितना 79, कितने साल में 35 ईयर में। यहां तक कोई समस्या आपको होगी नहीं। तो अब ये बताओ कि प्रिंसिपल को 16 रहने दो, तो एसआई कितना बन जाता है, तो 16 इसमें से हटा देंगे तो this is called, this is called 63। SI 63 बन जाता है इन 35 ईयर, इन 35 ईयर। अगर मैं इसको, अगर मैं इसको क्या करना चाहूं, अगर मैं इसको वन पे लेकर आना चाहूं, वन ईयर पे लेकर आना चाहूं, तो ये 35 से डिवाइड करना पड़ेगा, मुझे इसे भी 35 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो एसआई भी हमारा 35 से डिवाइड हो जाएगा। यानी कि प्रिंसिपल अगर 16 है हमारा, तो एक साल के अंदर बनने वाला एसआई कितना हो जाएगा हमारा, 7 से कैंसिल करो तो नाइन अपॉन फाइव। यहां तक कोई समस्या आपको नहीं होगी। अब मुझे आर परसेंट निकालना है तो पी की वैल्यू को 100 करना पड़ेगा कि नहीं, तो पी की वैल्यू अगर 100 हम कर देते हैं तो एक बात बताओ आप सर, एसआई हमारा क्या बन जाएगा, nine upon five into sixteen into hundred. क्या बन गया हमारा, nine upon five into sixteen into hundred. यही हमारी रेट परसेंट बनेगी। सॉल्व कर देते हैं, 5 से ये कितना गया 20, 4 से ये कितना 4, 4 से ये 5, 9 और 5 45 डिवाइडेड बाय 4। Now it becomes 11.25%, now it becomes 11.25%। Got it? कोई फॉर्मूला नहीं लगाया मैंने और आंसर आ गया आपका। अब इसी को फॉर्मूले से कर देते हैं सर, बड़े ध्यान से सुनिएगा। देखो देखो सर, फॉर्मूले से कैसे करोगे? आपको क्या कहा गया है, आपसे कहा यह गया है कि आपको एसआई निकालना है, तो एसआई आपको रेट निकालनी है। तो रेट का मतलब होता है आपका, रेट का मतलब क्या होगा, प्रिंसिपल, सॉरी एसआई ऊपर रहेगा, बाकी सारी चीजें नीचे, P into T into hundred ये बनेगा। तो आर को यहीं रहने दो। एसआई कितना है आपका भाई 16 हमारा प्रिंसिपल अगर हमने माना तो एसआई हमारा कितना बन रहा है भाई, प्रिंसिपल अगर हमारा 16 है तो अमाउंट हमारा बन रहा है 79, इसका मतलब एसआई कितना बन रहा है हमारा 63, रख दो 63। पी की वैल्यू 16, टी की वैल्यू 35 और इंटू 100। सॉल्व कर देते हैं, 7 से 5 आ गया, 7 से 9 आ गया, 5 से 20 आ गया, 4 से 4 आ गया, 4 से 5 आ गया। Now it becomes 45 upon 4, that means 11.25%। Second method, second method से ऐसे कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं होगी, चीजें समझ में आ रही होंगी आपको, ठीक है। सिंपल तरीके से कौन से फॉर्मूले का यूज कर रहे हैं, वही एक फॉर्मूला है, S I equal to P into R into T upon hundred. इसी में अगर मुझे एस आई के अलावा कुछ भी निकालना है, जैसे रेट निकालनी है, तो एस आई ऊपर रहेगा, इंटू हंड्रेड रहेगा, और डिवाइड में हमारी बाकी चीजें आ जाएंगी, पी आ गया, टी आ गया। मुझे अगर प्रिंसिपल निकालना है तो एस आई ऊपर रहेगा, इंटू हंड्रेड रहेगा, बाकी आर इंटू टी नीचे आ जाएगा। मुझे टी निकालना है तो एस आई ऊपर रहेगा, इंटू हंड्रेड रहेगा, डिवाइड में पी इंटू are रहेगा। ये हमारे फॉर्मूले बन गए। कुछ इसमें बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं लगा हुआ है सर, बहुत आसानी से मैंने इनको फाइंड कर लिया। Okay, now move to next question. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। ये लिखा हुआ आसान क्वेश्चन है, समझिए, समझिए और करने की कोशिश करिए। क्वेश्चन है, the simple interest on sum of money is nine upon thirty five of the sum. If the number of years is numerically five by seven times of rate percent, then the rate percent per annum is, the rate percent per annum is. बड़े ध्यान से सुनिएगा। देखो यहां पर हमसे यह कहा गया है, हमसे यह कहा गया है कि अगर प्रिंसिपल हमारा 35 है, ठीक है, तो सिंपल इंटरेस्ट हमको कितना बताया गया है, ये 9 होगा, ठीक है, ये 9 होगा। टाइम के बारे में हमसे जो बोला गया है, टाइम जो दिया गया है वो five by seven into R है, टाइम की वैल्यू इतनी है। हमको निकालना ब्याज की दर है, मैं यहां पर आर इक्वल टू रख देता हूं, एस आई की वैल्यू 9 आ जाएगी, प्रिंसिपल की वैल्यू 35 आ जाएगी, आर की जगह five upon seven into R आ जाएगा और एक आर तो हमारा यहां रहेगा ही, सॉरी एक आर नहीं रहेगा, एक पी आ गया, एस आई 9 आ गया, ठीक है, और आर की वैल्यू मुझे निकालनी थी बस इतना, ठीक है, ये रहेगा। अब इंटू सौ रहेगा ऊपर, ये सेवन से इसको किया फाइव, फाइव फाइव से इसको किया फोर। अब यहां से आर इधर जाएगा तो R square equal to thirty six, now R equal to six percent, यही आंसर है। R equal to six percent यानी कि option C will be the correct answer, एकदम राइट आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, कौन सा फॉर्मूला यूज कर दिया भाई? कोई नहीं, अभी जो बताए थे आपको उन्हीं में से एक फॉर्मूला मैंने लगा दिया। कौन सा लगा दिया मैंने? S I equal to P into, sorry, S I P into R upon T upon hundred, ये होता है। तो इसमें मुझे एस आई के अलावा कुछ भी निकालना होता है उस कंडीशन में एस आई और इंटू हंड्रेड ऊपर रहते हैं, बाकी सारी चीजें डिनोमिनेटर में रहती हैं, यानी कि पी इंटू टी। अब यहां पर पी की वैल्यू मुझे थर्टी फाइव दी गई थी, एस आई की वैल्यू मुझे नाइन दी गई थी, टी की वैल्यू मुझसे फाइव अपॉन सेवन are बोला गया था, वैल्यू को पुट कर दिया और आंसर हमारा कितना निकल कर आ गया, सिक्स परसेंट निकल कर। ठीक है, यहां तक कोई समस्या नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा, लिखा हुआ है Sanjay borrow rupees nine hundred at four percent per annum and rupees eleven hundred at five percent per annum for the same duration. He had to pay rupees three sixty four in all as interest. What is the time period in years? बड़े ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मैंने माना उसने नाइन हंड्रेड रुपीज लिए हैं, प्रिंसिपल नाइन हंड्रेड लिया है, रेट लग रहा है फोर परसेंट के हिसाब से। मैं टाइम को मान लेता हूं वन ईयर, ऐसा सपोज कर लिया। दूसरी कंडीशन कही गई है इलेवन हंड्रेड लिए हैं, रेट हमको फाइव परसेंट दिया है और टाइम हमको वन ईयर दिया है। ठीक है, अब यहां से देखो एसआई कितना बनेगा, यहां से एक साल पे एसआई कितना बनेगा, यहां से थर्टी सिक्स, यहां से एसआई कितना बनेगा fifty five. Now we can say total SI कितना हो जाएगा, टोटल एसआई हमारा कितना बन जाएगा, यहां से आप मुझे बताइए। टोटल एसआई देखो पांच तीन आठ यानी कि नाइनटी वन बन गया, बन गया कि नहीं। अब देखो, लेकिन ये रियल एसआई हमारे पास कितना है, नाइनटी वन रेशियो की वैल्यू थ्री सिक्सटी फोर है, तो वन रेशियो की value three sixty four divided by ninety one, divide करोगे तो फोर टाइम्स चला जाएगा, यानी कि वन रेशियो की वैल्यू हमारे पास फोर आ गई और मैंने इसको वन रेशियो ही माना था, इसको मैंने वन रेशियो ही माना था, तो मेरा ईयर कितना निकल के आ गया, मेरा ईयर आ गया चार। यही आंसर है। बेहद आसान सा क्वेश्चन था, यानी कि डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो गया। डी ऑप्शन हमारा क्या हो गया, एकदम करेक्ट आंसर हो गया, कोई आपको समस्या नहीं होगी। ठीक है, चलो।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, in how much time sum of money becomes 5 times at 16% simple interest. कितने समय में 16% की रेट से ये अपने आप का 5 टाइम्स हो जाती है? तो सर सबसे पहले तो 16% को गौर से देखो और इसको देखकर मैं ये कह सकता हूं कि अगर प्रिंसिपल हमारे पास 100 होता और टाइम हमारे पास सिर्फ एक साल होता तो हम कहते एसआई कितना बन जाएगा, 16 बन जाएगा। ओके, अब मुझे 16 का 5 टाइम्स बनाना है सर, तो मुझे इसको बनाना कितना है, 80 बनाना है। मुझे क्या बोला है कि in how much time sum of money becomes 5 times at 16%। अच्छा, sum of money becomes, sum of money becomes यानी कि मुझे इसको बनाना कितना है, मुझे इसको बनाना है 5 टाइम्स, यानी कि 500 बनाना है। देखो देखो सर, मुझे बनाना है 5 टाइम्स, देखिए बड़े ध्यान से, 5 टाइम्स का मतलब मुझे अमाउंट कितना बनाना है, 500 ये बनाना है। तो मुझे एसआई कितना बनाना पड़ेगा सर, ये बनाना पड़ेगा मुझे 400। ठीक है, अब देखो 16 एसआई बनाने में एक साल लगता है, तो अगर मैं इसका 400 एसआई बनाना चाहूं, 400 एसआई बनाना चाहूं तो कितना समय लगेगा, ईयर आपको कितनी लगेंगी, 400 डिवाइडेड बाय 16 ईयर लगेंगे, इतना टाइम लगेगा, इतना टाइम लगेगा। 16 से कैंसिल करो, 8 से किया तो 2 आ गया, ये 50 आ गया, 2 से करने पर ये 25 ईयर्स आ गया, यानी कि आपको टोटल 25 साल का समय लगेगा इतना बनाने में। टोटल कितना समय लगेगा, 25 साल का समय लगेगा आपको इतना बनाने में आपको। ठीक है, 400 एसआई बनाने में, क्योंकि 400 एसआई बनाओगे तभी वो अमाउंट अपने आप का 5 टाइम्स हो पाएगा। यहां तक कोई समस्या आपको नहीं होगी। ठीक है, क्लियर है इतनी बात आपको? ठीक। अच्छा, अगर इसी को मुझे फॉर्मूले से करना होता तो फॉर्मूले से करने का तरीका क्या था, देखो, देखिए सर, देखिएगा, हमने मुझे निकालना क्या टाइम है, तो एसआई ऊपर रहेगा और एसआई मुझे 400 बनाना है, ठीक है, इंटू 100, और मुझे प्रिंसिपल कितना 100 दिया है, इंटू रेट कितना, अ, 16% दी गई है। 100 से तो 100 कैंसिल, 16 से ये कितने टाइम कैंसिल, 25 ईयर, यही आंसर आ गया।
यही आंसर आ गया। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को करिएगा, इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करो आप जल्दी से, फटाफट से आंसर दो इसको। क्वेश्चन कह रहा है in how long will it take for the sum of money to grow from 1600 to rupees 12,000 if it is in invested at 12.5% per annum. 12.5% को उठाओ यहां से, इसका फ्रैक्शन वन बाई एट होगा। अब देखो इसका मतलब क्या होता है, आर परसेंट इक्वल टू क्या होता है, R percent equal to R upon P होता है कि नहीं, क्योंकि पी का मतलब प्रिंसिपल और आर का मतलब rate in one year, in year, one year. अब इसका मतलब ये वैल्यू अगर प्रिंसिपल है तो ऊपर वाली वैल्यू एस आई हो जाएगी। रेट का मतलब क्या होता है, एस आई, ऐसे लिखो एस आई अपॉन पी। ठीक है, तो देखो हम ऐसे कह सकते हैं कि अगर प्रिंसिपल 8 होगा और टाइम अगर आपका एक साल होगा तो एस आई आपका 1 बनेगा। ठीक है, लेकिन अगर आपको कितने पर बनाना है, 1600 रुपए पे, 1600 रुपए पे यहां कितने का मल्टीप्लाई कर देंगे हम, 200 का, तो यहां भी 200 का होगा multiply. Now we can say 1600 रुपए एक साल में कितना एसआई बना देंगे, 200 बना देंगे। ठीक है, 1600 रुपए पे एक साल में 1200 एसआई बन जाएगा। रेट कितनी रहेगी आपकी, 12.5%। अब उसको कितना बनाना है, how long will it take to sum of the money to grow from rupees 1600 to 12,000। अब इसको 12,000 तक ले जाना है, तो ये बताओ कि प्रिंसिपल आपके पास 1600 है, अमाउंट आपको बनाना है कितना, 12,000, तो एसआई कितना बनेगा, 12,000 minus one six double zero, it becomes यानी कि ग्यारह हजार दस हजार चार सौ ये बनेगा। इतना आपको एसआई बनाना है यहां, तो कैसे बनेगा देखो, कितना समय लगेगा बनाने में, तो टाइम कितना लगेगा देखो, एक साल में तो बनता है 200, तो कितना समय लगेगा इतना बनाने में, 10400 divided by 200, now it becomes 52, 52 year लगेगा आपको टाइम इतना बनाने में। तो इसका आंसर कितना आ गया, 52 ईयर, ये आंसर आ गया। कितना आंसर आ गया, 52 ईयर, ये हमारा आंसर निकल के आ गया। क्लियर है बात आपको यहां तक। अब इसी को हम कर देते हैं फॉर्मूले वाले मेथड से। देखो समझो इसको फॉर्मूले वाले मेथड से कैसे करेंगे, देखिए। देखो हमको निकालना क्या है सर, टाइम, और time equal to S I ऊपर रहेगा, कितना है one six double zero into hundred, नहीं एस आई इतना नहीं है, ये तो प्रिंसिपल है, ये तो प्रिंसिपल है, देखो ये तो प्रिंसिपल है, एस आई तो नीचे रहेगा। देखो ये हमारा रहेगा यहां पर कितना, अ, नीचे रहेगा वन सिक्स डबल जीरो और रेट कितनी है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। अब यहां पर एस आई कितना आ जाएगा, तो देखो one two triple zero minus one six double zero, it becomes one zero four double zero. तो ये यहां जाएगा वन जीरो फोर डबल जीरो। यहां से देखो दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो गए, ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव है, ठीक है, ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव है हमारा, ये वन बाई एट बनेगा कि नहीं बनेगा बताओ, ठीक है। तो one by eight twelve point five है, इसको वन बाई एट लिखेंगे, बड़े ध्यान से सुनिएगा, इसको हटाएंगे तो ये नीचे हमारा कितना जाएगा, टेन जाएगा, टेन जाएगा कि नहीं, फाइव से ये टू आ जाएगा, फाइव से ये ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ये हमारा कितना आ जाएगा एट, तो हमारा आ गया one zero four double zero divided by eight into twenty five, got it. अब देखो ट्वेंटी फाइव इंटू एट हमारा टू हंड्रेड बनेगा, तो one zero four double zero divided by two hundred, double zero से double zero, now it becomes fifty two years, now it becomes fifty two years. ऐसे भी आप इसको निकाल सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये लिखा हुआ है, if a sum of money at simple interest becomes thirty six times in hundred years then it will becomes twenty nine times in, यानी कि कोई प्रिंसिपल है आपके पास, वो principal a sum of money at simple interest become thirty six times, वो प्रिंसिपल आपका मान लेते हैं हम वन है और वो अमाउंट बन जाता है थर्टी सिक्स। इसके लिए उसे टाइम कितना लगता है, टाइम लगता है उसे हंड्रेड ईयर्स का, ठीक है। अब उसे बनाना it will becomes twenty nine times, इसको ट्वेंटी नाइन टाइम्स बनाने में कितना समय लगेगा। तो एक बात बताओ कि इसको मुझे बनाना है ट्वेंटी नाइन टाइम्स, तो अमाउंट ऑफ ट्वेंटी नाइन बनाना है, तो ये बताओ आप मुझे कि पहली वाली कंडीशन में आप इंटरेस्ट कितना कमा रहे हो, पहली वाली कंडीशन में एसआई कितना बन रहा है, एसआई ये बन रहा है थर्टी फाइव, और दूसरी वाली कंडीशन में आपको एसआई कमाना कितना पड़ेगा, 28, ठीक है, यहां 35 है, यहां 28 है। 35 एसआई बनाने में 100 ईयर, 35 एसआई बनाने में 100 ईयर, तो आपको बताओ 28 एसआई बनाने में कितने ईयर लगेंगे? 28 एसआई में 100 अपॉन 35 इंटू 28, 7 से करो 5, 4, 20, now it becomes 80 years, यानी कि 80 साल लगेंगे आपको। कितने साल लगेंगे? 80 ईयर्स लगेंगे आपको। ओके, क्लियर हुई इतनी बात आपको? कोई समस्या आपको नहीं होगी यहां तक, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ये लिखा हुआ है, if a sum of money at simple interest becomes 11 upon 8 times in 7.5 years, then it will becomes 19 upon 12 times in, यानी कि कोई हमारे पास धन है वो सिंपल इंटरेस्ट से 11 बाई 8 टाइम्स हो जाता है 7.5 ईयर में। देखो कोई प्रिंसिपल है 8 है, उसको 7.5 ईयर लगते हैं, तब वो अमाउंट बन जाता है 11। तो अब आपको then it will come 19 upon 12 times, इसी को मुझे 19 बनाना है तो कितना समय लगेगा? तो प्रिंसिपल को बराबर कर दें हम, देखो देखो यहां हम कर देते हैं 3 का मल्टीप्लाई, यहां भी 3 का, यहां 2 का, यहां 2 का। हम कह सकते हैं कि 24 रुपए 7.5 से 33 रुपए बन जाते हैं कितने ईयर में? 7.5 ईयर में, ठीक है। तो एसआई कितना मिलता है यहां पर? एसआई कितना मिलता है? ये मिलता है 9, ठीक है। तो यहां पर मुझे कितना 24 का कितना बनाना है मुझे 38। एसआई कितना कमाना है यहां पर मुझे, यहां पर एसआई कितना बनाना है 14। एक बात बताओ आप मुझे बड़े ध्यान से बताना कि 9 एसआई कमाने में 7.5 ईयर लग रहे हैं, तो 14 एसआई कमाने में 7.5 अपॉन 9 इंटू 14 लगेगा कि नहीं? 9 3 से कैंसिल कर सकते हैं इसको कि नहीं बताओ। देखो यहां से 3 से इसको आ, ये हटेगा तो 0, 15 से करो, 15 5 75, 15 और 6 90, ठीक है सर। ये 3 आ जाएगा, ये 7, now it becomes 35 upon 3 year. इसको कैसे लिख सकते हैं? देखो इसको लिख सकते हैं हम 11 2 बाई 3 ईयर्स। 11 2 बाई 3 ईयर्स का मतलब क्या हुआ? इसमें 2 बाई 3 को हम क्या लिख सकते हैं? इंटू 12 कर दो, कितनी बार? 4 इंटू इंटू 8, यानी कि हम कह सकते हैं 11 ईयर एट मंथ, यानी कि आपको जो समय लगने वाला है वो 11 ईयर 8 मंथ का समय लगने वाला है। 11 ईयर 8 मंथ का समय लगने वाला है। ठीक है सर, समझ में आ गया आपको, कोई समस्या नहीं होगी। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये लिखा हुआ है, if the ratio of principal and amount after 13 years at simple interest becomes nine is to seventeen and after 27.5 more years this uh, this ratio will becomes fifteen is to forty three, find the rate of simple interest. देखो बड़े ध्यान से सुनिएगा आप, है ना। सबसे पहले मुझे बोला गया है कि प्रिंसिपल आपके पास अगर 9 है, uh, principal and amount after 13 year at simple interest become nine is to seventeen, तो अमाउंट हमारा कितना है, ये हमारा है 17। अब अगर हमारे पास प्रिंसिपल है कितना, अ, फिफ्टीन, फिफ्टीन, देखिए एक मिनट, अच्छा क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है, समझिए। अगर प्रिंसिपल हमारे पास 15 है तो ये कितना अमाउंट हो जाता है 43। अब देखना प्रिंसिपल दोनों जगह बराबर करो पहले तो, तो यहां पर हमारा 3 से करो, 5 से करो, तो यहां भी 5 से करो, यहां 3 से करो तो यहां 3 से करो, ये बन गया 45 और ये 17 इंटू फाइव कितना हो जाएगा 85, ये 45, ये कितना हो गया 9 129। अब बड़े ध्यान से सुनिएगा, इस अमाउंट के अंदर प्रिंसिपल प्लस एसआई होता है कि नहीं, तो प्रिंसिपल और एसआई वन, इसके अंदर भी प्रिंसिपल प्लस एसआई टू होगा कि नहीं, क्लियर है इतनी बात कि नहीं। अब अगर मैं इन दोनों में से कैंसिल आउट करूं, P plus S I one minus P और माइनस एस आई टू, तो P से P cancel हो जाएगा, तो मुझे S I one minus S I two की वैल्यू मिलेगी कि नहीं, और ये कितनी मिल रही है 85 और 125 का डिफरेंस, तो 15 और 30 45 यानी कि 44। यानी कि मुझे पता है कि जब twenty five, twenty seven point five year के बाद आप देखते हो तो आपको 44 रुपए इंटरेस्ट मिलता है। तो मुझे क्या पता चल गया कि रेट मुझे फाइंड करनी है, एसआई मुझे पता चल गया 44 है, प्रिंसिपल मुझे पता चल गया 45 है और टाइम मुझे पता चल गया 27.5 है। फॉर्मूले में रख दो, आंसर आ जाएगा। फॉर्मूले में आप पुट कर दीजिएगा, आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। देखो मैं यहां रख देता हूं, मुझे निकालना आर है तो एसआई कितना आ जाएगा 44 into hundred divided by 45 into 27.5, point हटेगा ऊपर जीरो चला जाएगा। अब यहां से देखो 11 से करो 4 आ गया, 1 और 5 आ गया, ठीक है सर। अब इसको 4 आ गया, ये 45 आ गया, 5 5 25 से करो तो ये 40 बनेगा।
तो आर इक्वल टू हमारा फोर इंटू फोर्टी अपॉन, ये यहाँ पर फाइव हटेगा तो नाइन बनेगा और यहाँ से फाइव हटेगा तो थ्री बनेगा, ट्वेंटी सेवन बना। अब इसका हमारा कितना बन जाएगा, देखो ये बन जाएगा one sixty upon twenty seven, got it. अब इसको सॉल्व करो तो कितना बनेगा, ट्वेंटी सेवन से कितनी टाइम, कितने टाइम्स चला जाएगा ये, देखो फोर टाइम चला जाएगा और किसी से कैंसिल हो सकता है, देख लो बड़े ध्यान से सुनिएगा। फोर्टी फोर यहाँ आ गया, हंड्रेड यहाँ आ गया, फोर्टी फाइव आ गया, ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव आ गया, इलेवन से किया, ओके ट्वेंटी फाइव बना था यहाँ, ट्वेंटी फाइव बना था तो ये फाइव आ गया था, फाइव से इसको किया एट तो ये थर्टी टू बनेगा, थर्टी टू अपॉन नाइन, तो thirty two upon nine three time जाएगा, नौ तीन सत्ताईस, फाइव अपॉन सत्ताईस के बाद कितना बनेगा, फाइव बनेगा ना, तो फाइव अपॉन नाइन परसेंट, यानी कि three five upon nine percent, यानी कि ए ऑप्शन एकदम करेक्ट निकल कर आ गया, ए ऑप्शन एकदम करेक्ट निकल कर आ गया। ठीक है, चलिए आज की क्लास को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आप लोग इसी तरीके से जुड़े रहिएगा, नेक्स्ट पार्ट आपको नेक्स्ट डे देखने को मिलेगा, तो आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए, उन तक भी पहुंचाइए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ के इसका बेनिफिट ले पाएं। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।